तो आदमी के अंदर कई तरह के सवाल उठते हैं, जैसे क्या आज के दौर में, आज के समय में आदमी खुश रह सकता है? दूसरे शब्दों में, क्या आज के दौर में खुशी से जीवन जिया जा सकता है? तो इसका जवाब है जी हाँ, ऐसा संभव है। क्या इसके लिए कोई दवाई, क्या इसके लिए कोई नशा, क्या इसके लिए कोई संसाधन लाने पड़ेंगे? जी नहीं, कोई दवाई की जरूरत नहीं, कोई अलग से संसाधन खरीदने की जरूरत नहीं। खुशी रहने के लिए, खुश रहने के लिए यह बेहद जरूरी है आपके दिमाग में जो अनाप शनाप चलता है, लगातार नेगेटिव चलता है, उसको कंट्रोल करना है। और दिमाग के इन विचारों को कंट्रोल करने के लिए तरीका है गुरु मंत्र, नाम शब्द, कलमा, मेथड ऑफ मेडिटेशन। गुरु मंत्र का जाप करो, आपके अंदर आत्मबल आएगा, आत्मिक शांति आएगी। गुरु मंत्र का जाप करो, आपके डीएनए के सेल पावरफुल बनेंगे, जो आपके माइंड को रिफ्रेश कर देंगे, पूरी तरह से फ्रेश कर देंगे। और जब डीएनए के सेल पावरफुल हैं तो दिमाग में विचार भी पावरफुल होंगे, और विचारों का पावरफुल होना ही खुश रहने के लिए एक सबसे बड़ा संकेत है। तो, तो मेडिटेशन, गुरु मंत्र का जाप, उससे डीएनए के पावरफुल सेल हो जाते हैं। डीएनए माइंड को पॉजिटिविटी और अच्छाई के संदेश भेजता है, और जब दिमाग में अच्छाई के संदेश आ जाते हैं तो अपने आप चेहरे पे मुस्कान खिल उठती है।